सभी को नमस्कार। यह डिक्टेशन आपको careerfirst चैनल द्वारा दिया जा रहा है। मैटर लिखने के लिए तैयार रहें। रेडी स्टार्ट। वर्ष 1991 में देश में उदारीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होने से उच्च शिक्षा पर इसका सीधा प्रभाव परिलक्षित होने लगा। विश्व बैंक के सुझावों के अनुरूप विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा उच्च शिक्षा के बजट में 35% कटौती कर दी गई और विश्वविद्यालयों को निर्देश जारी कर दिए गए कि वे अपने पैरों पर खड़े हों और अपने संसाधन स्वयं जुटाएं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश श्री के पुनैया की अध्यक्षता में गठित समिति से भारतीय विश्वविद्यालयों के आर्थिक संकट के हल और वैकल्पिक संसाधनों की उगाही के संबंध में सुझाव देने के लिए कहा गया। सन उन्नीस सौ तिरानवे में दी गई अपनी रिपोर्ट में इस समिति ने स्पष्ट रूप से उच्च शिक्षा के निजीकरण का मत व्यक्त किया और कहा कि कोई भी समाज जो गरीबी और गैर बराबरी से जूझ रहा हो, वह विश्वविद्यालयों में हो रही फिजूल खर्ची की आर्थिक सहायता का समर्थन नहीं कर सकता अथवा संपन्न तबकों को उच्च शिक्षा पर हो रहे खर्च के भुगतान से बचे रहने की अनुमति नहीं दे सकता है। इसलिए उच्च शिक्षा पर हो रहे वास्तविक व्यय का बड़ा भाग उनसे वसूला जाना चाहिए। उच्च शिक्षा पर विश्व बैंक की रिपोर्ट में भारतीय उच्च शिक्षा के संबंध में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि विकासशील देशों में जिन्होंने अब तक प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा में पर्याप्त गुणवत्ता, समानता और अपेक्षित उपलब्धता प्राप्त नहीं की है, वहाँ उपलब्ध सार्वजनिक संसाधनों पर उच्च शिक्षा को प्राथमिकता का दावा नहीं करना चाहिए। ऐसा इसलिए कि साधारणतया प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा में किए जाने वाले निवेश का सामाजिक लाभ उच्च शिक्षा में किए जाने वाले निवेश से कहीं अधिक होता है।
जहाँ तक उच्च शिक्षा के निजीकरण का संबंध है तो इस बारे में 1990 के दशक में लिए गए नीतिगत परिवर्तन के फैसलों के पीछे सबसे बड़ा कारण विश्व व्यापार संगठन के सदस्य देशों द्वारा सेवा क्षेत्र में व्यापार के लिए आम सहमति पत्र पर हस्ताक्षर करना था। निस्संदेह शिक्षा एक विशाल सेवा उद्योग है और इसके आकार प्रकार में निरंतर वृद्धि हो रही है। विश्व व्यापार संगठन के एक आकलन के अनुसार इस समय विश्व में शिक्षा पर सैतालीस लाख करोड़ की राशि व्यय की जाती है। शिक्षा उन बारह प्रमुख सेवा क्षेत्रों में से एक है जिन्हें गिट्स के सदस्य देशों ने स्वीकार किया है। इसके क्रियान्वयन के साथ ही शिक्षा के क्षेत्र का निजीकरण और साथ ही विदेशी विश्वविद्यालयों का भारत में प्रवेश और स्थानीय विश्वविद्यालयों तथा महाविद्यालयों के साथ उनकी प्रतिस्पर्धा में वृद्धि हो रही है। इस परिदृश्य की सबसे बड़ी चुनौती ही यह होगी कि तमाम आधुनिकतम साधनों से संपन्न और सबसे नूतन तकनीकों से सुसज्जित विदेशी विश्वविद्यालयों व शिक्षा संस्थानों से देश की शिक्षा संस्थाओं को एक गैर बराबरी वाला मुकाबला करना होगा। इसलिए यह आवश्यक है कि यदि देश की शिक्षा संस्थाओं को अपनी विशिष्ट पहचान और उपयोगिता कायम रखनी है और इस प्रतिस्पर्धा में सफल होकर निकलना है तो उन्हें स्वयं को शिक्षा प्रबंधन ऐसा वातावरण तैयार करना होगा जिसमें वे छात्रों को परंपरा और कौशल के साथ व्यावहारिक ज्ञान प्रदान करने में भी सामर्थ्यवान बनी रहें। समाप्त। धन्यवाद।